नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप photoshop के माध्यम से कैसे ट्रैफिक लाइट इफेक्ट कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे दो ट्रैफिक लाइट है जिसमें हमने यहाँ पे ऑफ है, ये ऑन है। तो इस तरीके से अगर अप्लाई करना चाहते हैं इफेक्ट तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, तो चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको लेयर वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ से एक आपको न्यू लेयर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर इसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो आपका पहला वाला लाइट वाला है उसका कलर आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसा हम रेड कर लेते हैं, ओके करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको जाना है ब्रश टूल पे, और ब्रश टूल पे जाने से पहले आपको इसमें सबसे पहले हम यहाँ से आपको नॉर्मल ले लेना है, जैसे यहाँ की वन टू थ्री है। उसके बाद यहाँ पे जो हार्डनेस है इसको आपको ज़्यादा कर देना है, यानी हंड्रेड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्रैकेट जो है इसको आपको बड़ा कर देना है, जो आपका ब्रैकेट है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्शन बना लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस पर राइट क्लिक करना है। उसके बाद ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाना है। उसके बाद ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे जो अनलेयरिंग लेयर है इसको आपको कुछ इतना पे कर देना है या इतना पे हम कर देते हैं, जबकि यहाँ पे आपका हट जाएगा। उसके बाद ओके करना है दोस्तों। इतना करने के बाद दोस्तों आपको एक और न्यू लेयर क्लिक करना है। न्यू लेयर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो नॉर्मल का ऑप्शन है इसमें आपको स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे फिर से आपका जो कलर है कलर पैनल में आना है, कलर को सिलेक्ट कर लेना है, ओके करना है एंड ब्रश टूल को लेना है और यहाँ से जो आप किए थे हार्डनेस इसको आप कर देना है जीरो। उसके बाद यहाँ पे आपको जीरो करने के बाद आपको फिर से वही इफेक्ट इस तरीके से सेट करना है और आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा परफेक्ट यहाँ पे जो ट्रैफिक लाइट का इफेक्ट अप्लाई हो गया है। अगर ये बहुत आपको आ, कम यहाँ पे दिख रहा है तो आप इस पे डबल क्लिक कर कर आप इसको ज़्यादा कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा प्रॉपर तरीके से और ट्रैफिक लाइट यहाँ पे रेड वाला यहाँ पे ऑन हो गया। ग्रीन वाला चाहे येलो वाला सेम वही स्टेप रहेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं और ये सबसे बेस्ट और इजी स्टेप है जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे और नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए गुड बाय।